Diwali Pujan की सामग्री। दो कच्चे दिए, दो चार मुख वाले दिए बीच में रख दोनों कोनों में तीस छोटे दिए रख दें। दिए में तेल डालकर बत्ती डालकर दिए जला लें। बाद में मोली, रोली, चावल, फूल, गुड़, अबीर, गुलाल, धूप, चार सुहाली दक्षिणा चढ़ाएं और फेरी दें। पहले पुरुष पूजा करें और बाद में स्त्रियां। पूजा करने के बाद दिए सब कमरों में, चौक में, रसोई में रख दें। एक चार मुख वाला दिया और छह छोटे दिए लक्ष्मी जी जहां बनाएं वहीं पर उसी पर रख दें। औरतें लक्ष्मी जी का व्रत कर पूजा करने के बाद जी में और तिजोरी गल्ले में गणेश जी लक्ष्मी जी रखें। पूजा करने के बाद आपकी जितनी श्रद्धा हो उतने रुपए बहुओं को दें। वहाँ पर एक बड़ा दिया रखकर उसमें घी डालकर नाल की बत्ती डालकर जलाएं। रात को बारह बजे पूजा करें और दूसरा पट्टा बिछाकर उस पर एक लाल कपड़ा बिछाएं और एक जोड़ी मंगाए हुए गणेश जी लक्ष्मी जी रखें। पास ही रुपए, सवा सेर चावल, गुड़, चार केले, मूली, हरी ग्वार फली, दक्षिणा, चार सुहाली डालकर रख दें। एक थाली में पांच लड्डू सारी सामग्री सहित गणेश जी का पूजन करके लड्डुओं से जिमा दें। दिए का काजल सब स्त्रियां पुरुषों की आंखों में लगाना चाहिए। सारे दियों को रात भर निगरानी रखें, उस पर छलनी ढक दें। सारे दियों को रात भर जलाकर सुबह उठाकर चढ़ावा तो मिसरानी को दे दें और रुपए उठाकर तिजोरी में रख दें। बड़ी Diwali को रात के बारह बजे पूजा करने के बाद चूने अथवा गेरू में रुई भिगोकर चक्की, चूल्हा, लोहा तथा छाछ पर तिलक लगाना चाहिए। प्रातःकाल चार बजे उठकर पुराने छाछ में कूड़ा रखकर एक बेलन से छाछ बजाते जाओ और कहते जाओ, लक्ष्मी आओ लक्ष्मी आओ, दरिद्र जाओ दरिद्र जाओ। बाद में छाछ और कूड़ा घर के आगे डाल दें और बेलन पीछे लाकर रख दें। इसके बाद लक्ष्मी जी की कहानी सुनें।